Hello friends, मैं हूं Archana, welcome to my channel Foodship. आज मैं बना रही हूं ऐसी बर्फ़ी जो आपके मुंह में जाते ही घुल जाएगी और स्वाद इसका ऐसा कि आप जब इसे खाएंगे ना, मन करेगा बस खाते ही रहें। और इस बर्फ़ी को बनाने के लिए हमें चाहिए सिर्फ तीन चीज़। तो आइए बनाते हैं ये लाजवाब बर्फ़ी की रेसिपी। वैसे भी इतने सारे अब त्यौहार आने वाले हैं तो इस रेसिपी को आप जब मर्ज़ी बना सकते हैं और बनाकर हफ्ते दिन तक स्टोर करके भी रख सकते हैं। तो आइए बनाते हैं इसे। इस रेसिपी को बनाने के लिए मैं इस्तेमाल कर रही हूँ फुल क्रीम दूध। आप चाहें तो इसमें टोंड दूध का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन जो फुल क्रीम दूध होता है ना, गाढ़ा होता है, उससे जो मिठाइयाँ होती है ना, ज़्यादा अच्छी बनती हैं। बस अब गैस का फ्लेम अभी हाई पर कर लें और लगातार इसे चलाते हुए एक उबाल आने का इंतज़ार करें। देखिए मैं नॉन स्टिकी बर्तन में बना रही हूँ तो चिपकने का डर नहीं रहता। आप कोशिश करें कि इसको हैवी तले के बर्तन में बनाएं अगर नॉन स्टिकी बर्तन नहीं है तो। अब मैंने इसमें डाल दिया है आधा कप चीनी। देखिए चीनी आप आधा कप या थ्री फोर्थ कप आराम से इस्तेमाल कर सकते हैं। हल्का मीठा खाना चाहते हैं तो आधा कप डालें, अगर ज़्यादा मीठा पसंद करते हैं तो चीनी की मात्रा आप थोड़ी बढ़ा सकते हैं। बस अब इसे लगातार चलाते हुए दूध को हमने गाढ़ा करना है इस तरीके से। देखिए दूध भी गाढ़ा हो गया है और चीनी डालने से जो इसका कलर है ना वो भी थोड़ा डार्क हो जाता है पकते पकते। अब मैं इसमें डाल रही हूँ 200 ग्राम पनीर। देखिए ये तो मार्केट का पनीर है, आप चाहें तो घर का निकला हुआ पनीर भी इस्तेमाल कर सकते हैं। एक लीटर टोंड दूध से आप 200 ग्राम पनीर आराम से निकाल सकते हैं। बस पनीर को या तो आप हाथ से मसल लें या कद्दूकस कर लें और इसमें डालकर अच्छी तरीके से मिक्स करें। और अब इसे हमने लगातार चलाते रहना है जब तक कि ये एकदम जमने वाली कंसिस्टेंसी में नहीं आ जाता है। देखिए आप चाहें तो यहाँ पर ड्राई फ्रूट्स भी डाल सकते हैं, इलायची पाउडर डाल सकते हैं। मैंने दोनों ही चीज़ों का इस्तेमाल नहीं किया है। कोई घी वगैरह कुछ भी नहीं डालना है, बस दूध, चीनी और पनीर, इतने से ही ये जो बर्फ़ी है ना बहुत ही लाजवाब बनता है। एक बार आप बनाकर ज़रूर देखिएगा, बहुत अच्छा लगता है ये खाने में। बस जब इस तरीके से दिखने लगे ना, एकदम इकट्ठा होने लगे, तब इसे हम एक प्लेट में निकाल लेंगे। प्लेट पर आप घी लगा लें या इस तरीके से अगर आपके पास बटर पेपर या बेकिंग पेपर है ना तो उसे आप लगा सकते हैं। बस इसे प्लेट में पलट कर अच्छे से फैला लें। बहुत पतला मत फैलाइएगा, थोड़ा इसको मोटा ही रखें। बस फैलाने के बाद ना आप चाहे तो इसे किचन काउंटर पर ही एक दो घंटे के लिए छोड़ दें, नहीं तो जब ये थोड़ा ठंडा हो जाए ना तो आप इसे फ्रिज में भी एक घंटा रख कर अच्छे से सेट कर सकते हैं। तो मैंने इसे फ्रिज में रख दिया था और ये बहुत ही अच्छे से सेट हो गया है।
आपको वीडियो में भी दिख रहा होगा कितना बढ़िया ये बर्फ़ी जमकर तैयार हुआ है। अभी चूँकि मैंने इसको फ्रिज से निकाला है ना तो थोड़ा ये टाइट है, लेकिन जैसे ये थोड़ा सा रूम टेम्परेचर पर आएगा ना, ये सॉफ्ट हो जाता है और खाने में तो इतना लाजवाब लगता है कि मैं क्या बताऊँ। बस मैं तो यही कहूँगी कि आप इस रेसिपी को ज़रूर बनाएं। देखिए, त्यौहार पर बनाना हो, किसी गेस्ट के लिए बनाना हो, या आप इसे व्रत में बनाना चाहें, जब मर्ज़ी आप इसे बना सकते हैं। बनाने में तो सिंपल होता ही है और इसका जो स्वाद है ना, बस आप इसे जब खाएंगे ना, खाते ही रह जाएंगे। बहुत ही टेस्टी लगता है ये। हमारे घर में तो ये बहुत ज़्यादा बनाया जाता है। उम्मीद करती हूँ आपको भी ये रेसिपी बहुत पसंद आई होगी। आप इसे अपने मनपसंद ड्राई फ्रूट से गार्निश करें और सर्व करें। उम्मीद करती हूँ ये रेसिपी आपको ज़रूर पसंद आई होगी। अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ। और चैनल पर अगर पहली बार आ रहे हैं ना तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करें और फीडबैक देकर बताइएगा भी ज़रूर कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.